पाकिस्तान ने श्री लंका को एक तरफा हार थमा दी जी हाँ दोस्तों पाकिस्तान और श्री लंका के बीच हुए मुकाबले में श्री लंका ने टॉस जीत कर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला किया पहले बल्ले बाजी करते हुए श्री लंका की टीम ने 9 विकेट के नुकसान पर 344 रन बनाए जहां पाकिस्तान के गेन बाजों ने जबज़दस्त गेन बाजे की जहां पर हसन अली ने 4 विकेट, हालिस रौफ ने 2 विकेट चटके उनके साथ ही शाइन अफरीदी, मौहमद नवास और शादाब खान को एक एक विकेट मिला 344 रन के लक्ष काप पीछा करने उतरी पाकिस्तान की शुरुआत काफी खराब रही जहां इमाम उलहक 12 रन और कप्तान बाबाराजब 10 रन बना कर आउट हो गए उनके बाद अब्दुल्ला शफीक और मौहमद रजवान ने पारी को संबला और अपनी शद्की पारी की बदालत 6 विकेट से पाकिस्तान ने इस मुकाबले को जीत लिया दोस्तों आप पाकिस्तान टीम की जीत के बारे में क्या गहेंगे कॉमेंट करके जरूर बताएं